एक्सरसाइज 15.2 का question no.2 देखते हैं, second question में दिया है, the dimensions of a cuboid are 5 cm, 3 cm and 2 cm, draw 3 different isometric sketches of this cuboid, देखो, एक cuboid है, ठीक है, उस cuboid का dimension हमको दिया हुआ है, dimension मतलब क्या, length, breadth और height, एक 3D diagram बनाने के लिए हमको 3 dimensions की जरूरत होती है, ठीक है, 3 axis होते हैं, उसके x axis, y axis और z axis, ठीक है, अगर आपको axis समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको confuse होने की जरूरत नहीं है, आप axis पर ध्य जान मत दो, 3 dimensions का मतलब हो गया, length, breadth और height, तो उसका length, breadth और height हमको दे दिया है, और हमको बोल रहा है कि isometric sheet में, इस cuboid का sketch बनाना है, ठीक है, isometrics के, जो dot sheet होता है, उसमें हमको 3 अलग-अलग cuboid बनाने है, ठीक है, dimension सेम रहेगा, cuboid 3 अलग तरीके से बनाना है, तो कैसे होगा देखो, dimension सेम रहेगा का मतलब, 5 cm उसका पहले अगर हम height ले लेते हैं, ठीक है, फिर length, breadth और height है, तो 5 cm height हो गया, 3 cm breadth हो गया, और 2 cm height हो गया, उसके बाद हम क्या करेंगे, 3 cm को length ले ले लेंगे, 2 cm को breadth ले ले लेंगे, और 5 cm को height ले लेंगे, ऐसे करके हमर पस 2 diagram हो गया, त 5 cm को breadth ले ले लेंगे, और 3 cm को height ले लेंगे, इस तरीके से हम 3 अलग अलग तरीके से, एक ही cuboid को, 3 अलग अलग तरीके से, isometric sheet में draw कर सकते हैं, ठीक है, एक और अच्छा example में आपको दूँगा, whiteboard के तरफ चलते हैं, तो आपको जादा अच्छे से समझ में आ जाएगा, तो देखो, इस question में क्या बोला है, एक isometric dot paper में हम को sketch बनाना है, किसका sketch बनाना है, एक cuboid का, cuboid क्या होता है, ठीक है, देखो, cuboid इस तरह का एक box है, इसको आप cuboid बोल सकते हो, cuboid की पहचान है कि उसका जो face होगा, वो rectangle shape में होगा, cube क्या होता है, जिसका face जो है square shape में होता ह और cuboid का face rectangle shape में होता है, इसको cuboid की बोलते हैं क्योंकि एक three dimensional shape है, आप देखो, यहां से इसका पहला face हो गया, उपर इसका top face, नीचे इसका bottom face, right side में इसका right face, और left side में इसका left face हो गया, अब इस cuboid का dimension दिया हुआ है, length दिया हुआ है, पीछे तरफ इसका breadth है, वो breadth दिया ह हुआ है, और इसका height दिया हुआ है, क्या-क्या दिया है, 5 centimeter दिया है, breadth 3 centimeter दिया हुआ है, height जो इसका 2 centimeter दिया हुआ है, अब इस cuboid को, तीन अलग-अलग तरीके से हमको यहाँ पर, इस isometric sheet में sketch करना है या फिर draw करना है, तो तीन अलग अलग तरीके से कैसे कर सकते हैं, आप imagination power को आपको use करना है ठीक है, कैसे आप use करोगे सबसे पहले box ऐसे ही रखते है, ये cuboid है, तो ये वाला face आपको दिख रहा है सामने, ठीक है ये face, इस तरीके से आप draw कर सकते हो ये इसका length हो गया, ये breadth हो गया ये height हो गया, दूसरा एक तरीका है, आप इसको अगर इस तरीके से मोड़ लो, इस तरीके से भी आप draw कर सकते हो, ठीक है या ये सामने का face दिखेगा आपको और जो पहले सामने दिख रहा था, वो top face हो गया है, ठीक है, और ये इसका height हो गया, पीछे इसका breadth हो गया तीसरा क्या तरीका है, आप इसको अगर ऐसे rotate कर लो तो भी आप इसको एक cuboid बोल सकते हो, क्योंकि ये एक rectangle shape ही है, ठीक है, आप इस तरीके से भी draw कर सकते हो, आपको अपना imagination power use करना है, और आपको draw करना है, और draw करना बहुत easy है, मैं आपको बताऊँगा कि कैसे करना है, चौथा तरीका ये है कि आप इसको इस तरीके से भी draw कर सकते हो, ठीक है, ये face सामने आ जाएगा, ये face left face, ये right face, top face, bottom face, और पीछे का back face, आप चाहो तो इसको इस तरीके से भी draw कर सकते हो, तो एक cuboid को एक isometric sheet में draw करने का बहुत सारा तरीका हो सकता है, ये मैं जस्ट आपको example देने के लिए बता रहा था, अब मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ पर आपको draw कैसे करना है, ठीक है, तो आप देखो तीन dimensions हमको textbook में दिया हुआ है, एक दिया है 5 cm, ठीक है, तो unit, ये जो मतलब दो dots के बीच का जो distance है, वो 1 unit है, या फिर आप बोल सकते हो, इस case में 1 cm का है, क्योंकि यहाँ पर unit cm है, मैं इंट्रोडक्शन पार्ट में आपको बताया था कि unit को कैसे measure करते है, ठीक है, आप unit को meter में भी ले सकते हो, cm में भी ले सकते हो, mm में भी ले सकते हो, km में भी ले सकते हो, जो आपको question में दिया हूँ, वो आपको assume करना है आपार, तो ये जो है, मेरा exact measurement के हिसाब से नहीं बना हुआ है, तो diagram थोड़ा तिर्शा मिर्चा हो सकता है, ये मैं आपको पिछले question में भी बताया था, तो जरूरी नहीं है कि इन दोनों के बीच का जो distance है, वो 1 cm का ही होगा, हमको assume करना है कि ये 1 cm का है, तो आप क्या करेंगे, तीन अलग अलग तरीके से बनाने के लिए, पहले हम इसको length को ले लेते हैं, 5 cm, ब्रेट्थ को ले लेते हैं, 3 cm, और इसका height ले लेते हैं, 2 cm का, ठीक है, पिछले question में आप देख चुके हो कि, कि क्यूबोइड को कैसे हम किसी भी isometric sheet में ड्रॉ करते हैं, तीन चीज़ की जरूरत होती है, length, breadth और height, एक बार ये पता चल गया, तो हमारा diagram easily बन जाता है, दूसरा ये तरीका है, कि इसको हम length अभी 5 cm ले थे, अब length ले लेते हैं, 3 cm का, breadth ले लेते हैं, 2 cm का, और height ले लेते हैं, 5 cm का, इस तरीके से भी आप बना सकते हो, और तीसरा जो होगा, आप इसको फिर से rotate कर दो, इसका length ले लेते हैं, अब 2 cm का, breadth ले लेंगे 5 cm का, और height ले लेंगे 3 cm का, आप इसको और rotate करके, और भी अलग-अलग तरीके से बना सकते हो, length आप 3 cm कहीं पर लिए हो, यह ले लिए हो, यहाँ पर breadth 2 cm लिए हो, breadth आप 5 cm ले लो, height 2 cm लेके भी बना सकते हो, तो question में हमको बुला है, तीन अलग-अलग तरीके से बनाना है, तो तीन अलग-अलग तरीके से, अगर आप इसको follow कर लोगे, तो यहाँ पर easily बन जाएगा, तो कोशिश करते हैं, बनाने की यहाँ से starting करते हैं, length यहाँ पर 5 cm का है, ठीक है, तो length अगर 5 cm का लेंगे, suppose यहाँ से start करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 cm का length हो गया, breadth है 2 cm का, तो breadth हमेशे तीरचा जाता है, sorry, breadth यहाँ 3 cm, यानि कि 10 unit का है, तो यहाँ से 1, 2, और यह 3 unit, ठीक है, आपके उपर depend करते हैं कि आप कैसा imagine कर रहे हैं उसको, ठीक है, height यहाँ पर दिया हुआ है, 2 cm का, तो अब इसका height ले लेते हैं, height यहाँ से आएगा 1, और यह 2, 2 unit का हो गया, ठीक है, अब आपको करना किया है, सिर्फ इसके parallel lines, इसके according parallel lines खीच-खीच के आपको, उनको join कर देना है और आपका Q-Bert ready हो जाएगा, देखते हैं, यह इसका breadth है, breadth 3 unit का है, यहाँ से इसका parallel line यहाँ बनेगा, 1, 2, 3 unit, ठीक है, आप इसको join कर लो, इसका height देखो, 2 unit का है, यहाँ से यहाँ तक join कर लिए, 2 unit हो गया, अब यहाँ से लेते हैं, ठीक है, यह हो गया, इसके parallel line यहाँ इसका parallel line यहाँ पर ट्रॉक करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 5 unit का इसका length है, और इसको यहाँ से 2 unit इसका height ले लेते हैं, अब क्या करेंगे, इसके parallel यहाँ पर खिच लेते हैं, यह कितने unit का था, यह इसका breadth है, breadth 3 unit का है, यहाँ से 1, 2, और यह 3 unit, ठीक है, 3 unit के बाद, इसका length है 5 unit का है, इस point को और इस point को join कर लेते हैं, तो गया 1, 2, 3, 4, 5, यह 1 cubeid बन गया, ठीक है, आपको clear दिख रहा होगा, यह किस तरह का keyword होगा, मैं आपको example देता हूँ, यह इस तरह का है, ठीक है, आप इसको right side से देखोगे, तो ऐसा दिखेगा, यह वाला face इसका छूप जाएगा, सामने का face दिखेगा, नीचे का bottom का face दिखेगा, अगर आप नीचे से देख रहे हो, ठीक है, आपको अपना बस imagination power, imagination power यूज़ करना है, और इसको draw करना है, अगर आप इसको follow करोगे, तो यह draw करना बहुत easy हो जाता है, आपको सिर्फ length, breadth और height draw करना है, इतना draw करने के बाद, उनके parallel lines खीज देने, ठीक है, breadth इसका 2 cm, यानिकी 2 unit, तो इसको यहां से ले लेते हैं, 1 और यह 2, 2 unit का हो गया, और जो इसका height है, यह height 5 cm का है, तो यहां से height आएगा, 1, 2, 3, 4, और यह 5, देखो, यह जो मेरे dots है, वो exact measurement का नहीं है, इसलिए छोटा बड़ा हो सकता है diagram, ठीक है, अब कुछ निकरना है, आपको सिर्फ इसके parallel lines खीचने हैं, तो यहां से पहले इसका parallel line खीच लेते हैं, देखो, यह height है, height हमको कितना लेना है, 5 cm का, यानिकी 5 unit, तो 1, 2, 3, 4, 5 unit, ठीक है, अब इसका जो breadth है, वो 2 unit का है, तो यहां से 1, 2, देखो, exam में जरूरी नहीं है, कि सब का diagram एक जैसा हो, कोई भी किसी भी तरह का diagram बना सकता है, सब का imagination power अलग-अलग होता है, ठीक है, मैं इसको नीचे की, और इसको bend करके इसका breadth लेा, ठीक है, अब देखते हैं, इसका parallel हो गया, अब यहां पर इसका parallel इधर से लेते हैं, यह two units का था, इसका जो breadth है, तो यहां से लेंगे 1, और यह two, two unit का मतलब 2 cm, ठीक है, अब इसका जो height है, यहां से यहां तक, five unit का था, तो यहां से खीच लेते हैं, one, two, three, four, और यह five unit, ठीक है, अब इसके parallel ही जाएगा, जो breadth होगा, तो यहां नीचे जाएगा, नीचे किस तरफ जाएगा, यहां पर one, और यह two, two unit आ गया, अब इन दो points का आपन जोड लेते हैं, one, two, three, four, five unit का हो गया, अब आप इसको जोड़ोगे, तो यह इसका length है, length three unit का है, one, two, और यह three unit, ठीक है, इस तरीके से भी आप बना सकते हो, ठीक है, आप देखो, यह आप इस साइट से अगर देखोगे, तो यह ज़रोड ही नहीं है, कि यह वादा line आपको ट्रॉक करना है, यह line आप नहीं भी ट्रॉक करोगे, तो चलेगा, अब यहाँ से आप इसको जोइन कर सकते हो, one, two, three unit, अब आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है, perfectly आपको समझ में आ रहा होगा, कि यह किस तरह का diagram है, ठीक है, यह जो box है, अगर आप इसको straight, इस तरीके सरग्द होगे, vertical pose में, ठीक है, vertical position में, आपको cuboid इस तरीके का नजर आएगा, अगर आपको चाहो, तो यहाँ से यहाँ तक इसको join कर सकते हो, लेकिन उसको आप जॉइन भी करोगे, तो चलेगा, क्योंकि अगर आप इसको ऊपर से देखोगे, तो जो नीचे का जो इसका bottom face है, वो आपको दिखाई नहीं देगा, यह जस्ट आपको imagine करना है, ठीक है, तो यह एक cuboid हो गया, इसके अलावा एक तीसरा cube item को बनाना है, जिसका length 2 cm का है, 2 cm का है, breadth 5 cm और height 3 cm का है, तो इसको यहाँ पर ऐसे नीचे से लेते हैं, यहाँ देखो, इसका जो length है, वो 2 cm का दिया हुआ है, 1 और यह 2, breadth 5 cm दिया हुआ है, तो breadth आपन यहाँ से लेंगे, 1, 2, 3, 4, और यह 5 cm, और जो height है इसका, वो 3 cm का दिया हुआ है, 3 unit, 1, 2, और यह 3 unit, अब आपको तीनों मिल गया है, length हो गया, breadth हो गया, height हो गया, उनके parallel lines आपको ट्रॉ करने हैं, तो यह जो breadth था, यह 5 unit का है, तो इसका 5 unit यहाँ ले लेते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, अब यह breadth किस तरीके से जाएगा, इसके parallel जाएगा, याद रखना है, इसके parallel जाएगा, जो इसका पीछले का breadth है, उसके parallel जाएगा, अब यहाँ से इन दोनों point को join कर देंगे, तो यह 1, 2, और यह 3 unit का हो गया, तो 3 unit का क्या है हमारा height है, वो exactly आ गया, अब क्या करेंगे, यहाँ से इसका जो height है, ठीक है, यह height इसका 3 unit का है, 3 unit आप यहाँ से height ड्रॉ कर सकते हो, 1, 2, 3, sorry, 3 unit का ही इसका height है, 3 unit ले लिया आपन, अब 3 unit लेने के बाद, आप इसके parallel line खीच कर सकते हो, या इन दोनों points का आप जोइन कर सकते हो, तो यह जो length है, length आप देख सकते हो, 2 unit का है, यह 2 cm का 1, और यह 2 cm हो गया, ठीक है, इसके बाद, यह जो breadth है, इसका, यह breadth आप देख सकते हो, 5 cm का है, यहां से 5 cm ले ले लेते हैं, 1, 2, 3, 4, और यह 5 cm, अब इन दोनों का आप जोइन कर दो, इन दोनों point का 1 और यह 2 cm का length हो गया, तो यह अपना एक और cuboid ready हो गया है, अगर आप देखना चाहो तो यह इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है, आप मतलब यह cuboid है, आप left side से देखोगे, ठीक है, इस direction से देखोगे, जिस direction में मैं खड़ा हूँ, इस direction से देखोगे, तो यह इस तरीके का दिखाई देखा, इसका top face दिख रहा है, यह front face दिख रहा है, और यह right side का face दिख रहा है, लेकिन bottom left और back face नहीं दिख रहा है, वो यह है इसका 3D diagram, तो इस तरीके से, आप अपना imagination power यूज करके, isometric sheet में, किसी भी 3D diagram को, अपने according बना सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि, मैं जो बनाया हूँ, यही आपको बनाना है, आप अपने according, length, breadth और height लेके, यहाँ पर अपने imagination के इसाब से बना सकते हो, ठीक है, length, breadth और height अगर आप ये same भी ले लोगे, तो ज़रूरी नहीं है कि, जैसा मेरा बनाया हूँ ऐसी बने, मैं इसको, इसका जो breadth है, वो नीचे की तरफ लिया हूँ, आप इसका breadth ऊपर की तरफ लेके भी बना सकते हो, ठीक है, तो यह हो गया exercise 15.2 का second question,